अब मैं भारत के माननिय उप राश्ठ पती जी एवं माननिय सभापती राज्यसभा श्री जगदीप धंखर जी के शुप कामना संदेश पाठ के लिए आमंत्रित करना चाहता हूं माननिय उप सभापती राज्यसभा श्री aquarium जी को माननिय हरिववण जी भारत के उप्रास्पती संदेश भारती लोक तंत्र की अभोधपुर विकास यात्रा की इस महत्पूर एतिहासिक घड़ी और गौरोचण में पूरे देश को हार्दिक बधाई देते हुए मुझे अपार खुसी है हमारा मौझूदा संसद भावन आजादी मिलने से आज दुनिया की एक बड़ी ताकत के रूप में भारत की पहचान बनने तक की इतिहासिक यात्रा का गवाह है मुझे पूरा यकीन है कि इस अम्रित काल के दौर में बना नया संसद भावन आगे भी हमारी तेज प्रगती का साक्षी रहेगा आत्निर्भर भारत बनाने से लेकर जन्ता की मूल भूत सभी जरूरतों की पुर्ती तक देशवासियों को ससक्ष बनाने से लेकर समग्र गरीबी उनमुलन तक यह गौरोसाली भावन भावी दस्कों के दौरान अनेक इतिहासिक पलों का अध्याय लिखेगा नई संसद हमारी सास्वत धाराओं का प्रतीक है यह हमारी संब्रिध भारती वास्तुसल्प परंपरा एवं सांस्कृतिक विरासत के साथ प्रगती विकास के लिए आध्युनिक टेक्नोलोजी को सर्वोत्तम तरीके से आत्मसाथ करने की हमारी छमता को भी प्रदिर्शित क करता है वैस्वी कोविड महमारी से उत्पंचुनौतियां हमारे कर्मठ्व प्रतिबध स्रम सक्ति के अटल संकल्प को रोकने में बिफल रही यह भब्य देशज नई संसद गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ति के हमारे राष्टिय संकल्प का भी प्रतीक है मुझे बहुत खुसी है कि हमारी संसद का नयाभवन भारति मुल्यों संसकारों का प्रकासिस्तम है इसमें हमारे मुल्क की बिविधिता देश के हर कोने से लाई गई कलाकृतियां वा मुर्तियां है जो भारतिय कला तथा संस्कृति की स्रेश्टम प्रदर्शनी के रूप में इसकी भबता में चार चांद लगाती है संसद को लोकतंत्र का मंदिर कहा जाता है यह बरत्मान और भावी पीडियों की आकंच्छाओं हसरतों की सुचारू पूर्ति सुनिश्चित करने के साथ ही सनातन परंपराओं तथा स्रेश्ट लोकतांत्रिक मानकों के संरक्षक के रूप में भी काम करता है संसत का यह भवन देश के कोने कोने के भिन भिन स्रेश्ट विचारों को प्रतिविम्बित करेगा इनके बीच राष्ट्री सहमति बनाने की दिसा में इसका अमुल्ली योगदान होगा मेरा द्रण विश्वास है कि संसत का नया भवन नीतियों और विधानों के माध्यम से देश के हासिये के लोगों को विशेश तरजीह देते हुए सभी देशवासियों की आवशक्ताओं और आकांचाओं का सक्रियता से समाधान सुनिश्चित करेगा इस तरह भारत की बुन्यादी परतिबधता को और सुद्रध करेगा यह मुल्क लोगतंत्र का पालना है दुनिया के सबसे पुराने उंग बड़े लोक्तांत्रिक देश के रूप में भारत, लोक्तांत्रिक मुल्यों और प्रक्रियाओं के वैस्विक फैलाओ और संडक्षण में सहायक रहा है मैं आस्वस्थ हूँ कि सम्मान, महिमा, विज्ञान, महान संस्कृति का प्रतीक संसद का नया भवन, लोक्तंत्र को जिवंत रखने एवंग सुद्रण करने की दिसा में हमारे सतत प्रयासों को पुनह नई उर्जा और बल देगा और सफलता का मार्क प्रसस्थ करेगा या कहते हुए मुझे अपार खुसी है कि माननिये प्रधान मंत्री स्री नेरेंद्र मोदी जी जो आजादी के बाद जन्म लेने वाले हमारे मुल्क के पहले प्रधान मंत्री हैं इस सांदार भवन का लोकारपन कर रहे हैं जैसा कि मैं एकसर कहता हूँ और मेरा दिडविश्वास है कि संसद लोक तंत्र का मार्ग दर्सक ध्रूवतारा यानि नौर्थिस्टार है संसद लोगों के जनादेश को प्रतिभिंबित करने वाला सबसे प्रामारिक मंच है किसी देश की नियती को दिशा देने में इसकी निर्णायक भूमी का असंदिक्द है और या प्रिजा तंत्र का मूल मंत्र और सार है तक्निकी रूप से ससक्त संसद निश्चित रूप से संसद सदस्यों को रास्ट की नियती को आकार देने के लिए अपनी उर्जा और प्रतिभा को स्रिष्टम रूप से उजागर करने में सक्षम बनाएगी लोकतंत्र के मंदिर के रूप में संसद की उद्दातता को बढ़ाएगी मुझे पूरी उमीड है कि नया भवन भविस्की भावी चुनोतियों के बीच भारत का पथ प्रदर्शक बनेगा हमारी साजा उमंगो आकांच्छाओं और अभिलासाओं को सार्थक और ससक दिसा देगा हार्दिक सूप कामनाय अंत में देश के मान्य उप्राश्पती जी आधर्यन स्री जगदीब धनकर जी का हस्ताक्षर दिनांक 28 में 2023 नई दिल्ली